स्वागत है भाई जम्मो जन के, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आवाज क्लियर है कि नहीं ये कमेंट कर दीजिए आप। <clears throat> वीडियो आपको दिख रहा है कि नहीं? नमस्कार मैडम, नमस्कार। कमेंट करिए आप, आपको ऑडियो क्लियर है कि नहीं? ठीक, चलिए धन्यवाद। अब आपकी क्लास रेगुलर चलेगी। पहला क्लास हम लेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन लेकर, स्क्रीन पर शो हो रहा है। दूसरी क्लास आपकी इंडियन जियोग्राफी की होगी, भारतीय भूगोल, और तीसरी क्लास आपकी इंडियन पॉलिटी की होगी, भारतीय राज व्यवस्था। तो आज हम डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन। सिलेबस पर मैं बाद में आऊंगा, पहले आपको टीजर दिखा देता हूं कि पढ़ना क्या क्या है छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के दृष्टिकोण से। छत्तीसगढ़ एक नजर में, एक नजर में कहने का मतलब ये है कि हमको जानना क्या है ऊपर ऊपर से, ओवरव्यू। प्रशासनिक इकाई, अब प्रशासनिक इकाई को मैं इंट्रोड्यूस करूं तो प्रशासनिक इकाई हम देखें तो प्रशासनिक इकाई होता है एक संभाग, डिवीजन, डिवीजन। दूसरा होता है डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट। तीसरा होता है तहसील और चौथा है विलेज, गांव। ये प्रशासनिक इकाई है। अगर बात किया जाए तो सामान्य शब्द में देखें तो गांव से मिलके तहसील बनेगा, या यूं बोलूं तो तहसीलों के अंदर कुछ गांव होंगे। तहसील से मिलके जिला का निर्माण होता है, यूं बोलूं तो कुछ तहसील को मिलके एक जिला बनता है, और जिलों को मिलकर संभाग का निर्माण होता है। मतलब किसी संभाग में जिलों की संख्या निश्चित होगी। अब मैं बात कर रहा हूं इस प्रशासनिक इकाई को लेकर। अब प्रशासनिक इकाई की बात करें तो हम पहला नाम दिए हैं वो है जिला, संभाग, तहसील, गांव। जो इसमें नाम आप देखें तो उसमें पहला नाम दिया हूं मैं वो है <clears throat> संभाग, डिवीजन। अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में राजस्व संभागों की संख्या है पांच। दक्षिण छत्तीसगढ़ बस्तर संभाग, उत्तर छत्तीसगढ़ सरगुजा संभाग, और ये मध्य छत्तीसगढ़ है। तो ये सरगुजा संभाग है, ये बस्तर संभाग है। अगर मैं बात करूं तो ये जो दक्षिणी भूभाग है छत्तीसगढ़ का वो बस्तर संभाग है, बस्तर। उत्तरी भूभाग की बात करूं तो ये सरगुजा संभाग है।
उत्तरी छत्तीसगढ़ सरगुजा संभाग, दक्षिणी छत्तीसगढ़ बस्तर संभाग। अगर मैं मध्य छत्तीसगढ़ को लूं तो बचे तीन है, तीन हो ही, तीन कौन कौन सा हो ही? तो एक तो ये दुर्ग, फिर ये रायपुर और ये बिलासपुर, तो तीन संभाग। ये रायपुर संभाग है, रायपुर, ये हरे दुर्ग और ये हरे बिलासपुर। पांच राजस्व संभाग है जो आपको दिख रहे हैं। दक्षिणी छत्तीसगढ़ बस्तर संभाग के नाम से जाना जाता है, उत्तरी छत्तीसगढ़ सरगुजा संभाग के नाम से जाना जाता है, मध्य छत्तीसगढ़ रायपुर, दुर्ग तथा बिलासपुर संभाग के नाम से जाना जाता है। ये क्लियर है? पहले आपको ध्यान देना है संभाग में वो पांच राजस्व संभाग, डिवीजन की बात कर रहा हूं, डिवीजन है पांच। क्लियर है? कमेंट कर दीजिए आप जितने लोग जुड़े हैं, देख रहे हैं। बताहू तबे आगे बढ़ूं सगा, जब तक कमेंट नहीं करूं मैं कैसे आगे बढ़ जाऊं। ठीक, धन्यवाद। चलिए तो आगे बढ़ रहे हैं। अब संभाग जिलों से मिलके बनेगा, मतलब संभाग में होंगे जिले। के ठन जिला है ये भी बता दो आप मन, के ठन जिला है सगा प्रदेश में? ठीक, हम्म, अट्ठाईस जिला है, बत्तीस तैंतीस तो नहीं हुआ है ना फिलहाल। जिलों की संख्या अट्ठाईस। अब मैं उन अट्ठाईस जिलों की बात कर रहा हूं कि किस संभाग में कितने जिले आते हैं। तो कुछ लिमिटेड जिले होंगे हर संभाग में, ऐसा तो नहीं है कि एक ही संभाग में सब जिला होगा, क्योंकि मैं बोला हूं जिलों से मिलकर संभाग का गठन होता है। तो जिले हैं अट्ठाईस, तो अट्ठाईस जिलों की क्या कहानी है? तो अट्ठाईस जिलों की कहानी में नंबर एक सबसे अधिक जिला वाला संभाग है बस्तर। सबसे अधिक जिला वाला संभाग है बस्तर, और बस्तर संभाग में जिलों की संख्या सात। स्टार्ट होगा उत्तर बस्तर कांकेर से। ये है उत्तर बस्तर कांकेर, नाम मैं एक साथ लिखते चलूंगा, अभी सुनिए। फिर राइट साइड है कोंडागांव, उत्तर बस्तर कांकेर, ये कोंडागांव। कोंडागांव की सीमा से लगा हुआ कांकेर के ठीक दक्षिण में है नारायणपुर। नारायणपुर, नारायणपुर के ठीक दक्षिण में है बीजापुर। बीजापुर कोंडागांव के दक्षिण और बीजापुर के ठीक पूर्व में है बस्तर। बीजापुर और बस्तर की सीमा से लगा हुआ है दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा। और सबसे निचला जो जिला है वो है सुकमा। वर्तमान इस संभाग में सात जिले आते हैं और सात जिलों की स्थिति, अब नाम लिख रहा हूं मैं उसमें, उत्तर बस्तर कांकेर, उत्तर बस्तर कांकेर नंबर एक। नंबर दूसरा कोंडा गांव, कोंडा गांव। नंबर तीसरा नारायणपुर। नंबर चौथा बीजापुर। पांचवा बस्तर। फिर ठीक नीचे दंतेवाड़ा और सबसे नीचे सुकमा। ये सात जिले वर्तमान बस्तर संभाग के हिस्से हैं। उत्तर बस्तर कांकेर ऊपर लिखा हूं, ठीक उसके राइट साइड में कोंडागांव है। उत्तर बस्तर कांकेर के नीचे नारायणपुर है, नारायणपुर के नीचे बीजापुर, बीजापुर से लगा हुआ बस्तर, बस्तर बीजापुर की सीमा दंतेवाड़ा से लगती है और दंतेवाड़ा के ठीक नीचे सुकमा है, सुकमा। सात जिले आता है। सबसे अधिक जिला वाला संभाग जहां जिलों की संख्या सर्वाधिक है वो है बस्तर, नंबर एक चीज। नंबर दूसरा, वर्तमान में बिलासपुर संभाग दूसरा सर्वाधिक जिला वाला संभाग है। यहाँ जिलों की संख्या है छह। छह जिले कौन कौन से हैं? तो एक जिला है Mungeli, Mungeli left to right चलना है, मुंगेली, फिर गौरेला पेंड्रा मरवाही, फिर बिलासपुर, बिलासपुर, बिलासपुर की सीमा से लगा हुआ कोरबा, कोरबा के दक्षिणी सीमा से लगा हुआ जांजगीर चांपा, और ये है रायगढ़। लेफ्ट टू राइट चलना है, मुंगेली, गौरेला पेंड्रा मरवाही, बिलासपुर, कोरबा, जांजगीर चांपा, रायगढ़। कौन कौन से जिले हैं? तो ये मुंगेली है जिला नंबर एक, फिर गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला नंबर दूसरा, जिला नंबर तीसरा बिलासपुर, जिला नंबर चौथा कोरबा, पांचवा जांजगीर चांपा और छठा रायगढ़। ये छह जिले हैं जो वर्तमान बिलासपुर संभाग के हिस्सा है। दूसरा सर्वाधिक जिला वाला संभाग बिलासपुर संभाग। अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो सात धन छह तेरह, तो अब बचा पंद्रह, तो अब तीन संभाग बचा है। तीनों संभाग में जिलों की संख्या है पांच पांच पांच। अब मैं बात कर रहा हूं जिस संभाग की, वो है सरगुजा। यहाँ जिलों की संख्या है पांच। कौन कौन से पांच जिला है? तो इसमें भी चलना है लेफ्ट टू राइट। लेफ्ट से स्टार्ट करें, कोरबा तक खींचना है, कोरबा तक खींचना है।
वो है कोरिया। वहां से आगे बढ़े सूरजपुर, सूरजपुर के राइट साइड में दो अन्य जिला, एक ऊपरी हिस्सा में है बलरामपुर रामानुजगंज, और ठीक नीचे जिला है सरगुजा, रायगढ़ की सीमा से लगेगा सरगुजा, और उसके बाद है जशपुर। तो पांच जिला आता है यहाँ। ये है कोरिया, ये है सूरजपुर, ये है बलरामपुर रामानुजगंज, ये है सरगुजा और ये जिला है जशपुर। वर्तमान इस संभाग के पांच जिले, पांच जिले आते हैं। लेफ्ट टू राइट चलना है। कोरिया को लिखा हूं वो, सूरजपुर, बलरामपुर रामानुजगंज, सरगुजा और जशपुर। नेक्स्ट आगे बात कर रहा हूं दुर्ग डिवीजन की। दुर्ग डिवीजन जिलों की संख्या है पांच। पांच में से कबीरधाम, राजनांदगांव, बेमेतरा, दुर्ग, बालोद। देखें अगर इसमें से तो ये जिला बोला मैं कबीरधाम, ये है राजनांदगांव, फिर ये है बेमेतरा, ये दुर्ग और ये बालोद। पांच जिला आता है, कबीरधाम, राजनांदगांव, बेमेतरा, दुर्ग, बालोद। लेफ्ट साइड पड़ेगा इसके कबीरधाम, राजनांदगांव। फिर उन दोनों के साइड में दो जिला है, उन दोनों के साइड में तीन जिला है। बेमेतरा टॉप में है, मिडिल में है दुर्ग और दक्षिण में है वो है बालोद। नेक्स्ट आखिरी संभाग, नीचे से स्टार्ट करना है, दक्षिण से धमतरी, धमतरी की सीमा से लगा हुआ है रायपुर, रायपुर की सीमा से लगा हुआ है बलौदा बाजार भाटापारा, रायपुर की सीमा से ही लगा हुआ है महासमुंद और गरियाबंद। जिले आते हैं यहाँ पांच। दक्षिण धमतरी, ये धमतरी है सगा, ठीक है, कर ऊपर रायपुर, रायपुर है, रायपुर के ऊपर बलौदा बाजार भाटापारा, ये हरे तोर महासमुंद और ये हरे गरियाबंद।
वर्तमान जे हमन पढ़थन 28 जिला ये है। देख भाई अभी 28 जिला आज तोल पढ़ात हूँ, जैसे ये जिला 33 हो जही मैं हर मैं अपडेट तो पूरा कंप्लीट करा हूँ, लेकिन आज ते क्लास पढ़ा था 28 है तो 28 के हिसाब से कहानी है। वो सुना हूँ भी मैं कि जो 5 बनने वाला है ओकर का कहानी, वो कहाँ से बनही। ठीक, अब बोला कहाँ से पढ़ना है तो एक ऑफिशियल वेबसाइट है जिस पर आपको ध्यान देना है और उस वेबसाइट से उस मैप को डाउनलोड कर लेना। फिलहाल जो अभी स्टेटस है उसकी ये वेबसाइट है गवर्नमेंट का, chips dot G O V dot in, Chhattisgarh Infotech promotion society. Chips का मतलब खाए वाला चिप्स मत समझ लू ना, छत्तीसगढ़ इन्फोटेक प्रमोशन सोसाइटी चिप्स का मतलब है गवर्नमेंट का वेबसाइट है जहां से आपको ऑथेंटिक मैप रीड करना है। अब मैं आपको खोल के दिखा देता हूं कहां से लेना है। ठीक, जानना जरूरी है क्योंकि छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन अब आगे चल के देखेंगे ऑथेंटिक सोर्स नहीं मिलेगा आपको, तो कुछ कुछ चीजें मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा से आप स्टडी कर लेंगे वेबसाइट्स के माध्यम से। गवर्नमेंट के वेबसाइट अवेलेबल है, वो आप थोड़ा सा स्टडी कर लेंगे। ये है गवर्नमेंट का वेबसाइट, चिप्स लिखा हुआ है, आप ऊपर में देख पा रहे होंगे, Chhattisgarh Infotech promotion society government of Chhattisgarh. हाँ, ये होम पेज खुली, ये होम पेज में कुछ नहीं करना है आप मन ला, नीचे उतरना है। नीचे उतरहू तो एक जगह दिखी ही, ए दे साइड में ए दिखी तोला क्विक लिंक्स ऐसा लिखे हुए है, ओमे मिली तोला छत्तीसगढ़ रेफरेंस एटलस। और जैसे ये एटलस ला क्लिक करबे तो एमे अलग-अलग मैप मिली, डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग भी मिली, पॉलिटिकल फिजिकल सब है ओमे। एमे मिली तोला लिखा है कंपोजिट मैप, छत्तीसगढ़ की कहानी है, पॉलिटिकल मैप हर जिला का, 28 ठो जिला वर्तमान में है उसका, और फिजिकल मैप मैं एक आध ठो क्लिक करके ऐसे डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ, केवल आपको 28 जिला की वो दिखा रहा हूँ लिस्ट, जो इसका पॉलिटिकल मैप है ये देख रहे होंगे आप, पॉलिटिकल मैप डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग। ये बालोद से कहानी शुरू है, बलौदा बाजार, भाटापारा, बलरामपुर, रामानुजगंज, ये आगे गया है। ये 28 जिलों का पॉलिटिकल मैप आपको मिल जाएगा। ठीक, एक आध जिला क्लिक करके आपको दिखा देते हैं पॉलिटिकल मैप, वो देख लीजिए आप। ये है चिप्स का मैप है और ये उसका पॉलिटिकल मैप है। नारायणपुर जिला में क्लिक कर दिया था, उसकी पूरी बाउंड्री दिखाई गई है, कितना तहसील है वो सब लेके इसमें दिखा दिया गया है। ठीक, अब मैं बात कर रहा हूँ इसके ठीक जो कहानी आपको बताने वाला हूँ उस पर।
कंपोजिट मैप को देखना है। अब इस कंपोजिट मैप में आपको दिख रहा है छत्तीसगढ़ डिवीजन, ऐसा लिखा हुआ है। इसको क्लिक करेंगे तो जो वर्तमान में पांच डिवीजन है वो आपको मिल जाएगा। ये देख रहे होंगे आप मैप, गवर्नमेंट का मैप है, जिला कोरिया, सूरजपुर, ये सब कहानी, बिलासपुर डिवीजन है, दुर्ग, अलग अलग कलर से डिवीजन लोग को इंडिकेट किया गया है। मैं बात कर रहा हूं कि आपको पढ़ना है ये मेन तहसील मैप, तहसील मैप डाउनलोड करेंगे आप। बेसिकली ये पूरे मैं और नया तहसील और बताऊंगा, अभी तक जो कुछ कुछ घोषणा हुआ है उसकी है, मतलब जो बन चुके हैं अभी, और अभी दो तीन चार तारीख से कंटिन्यू राजपत्र आ गया फाइनल, तो वो मैं आपको बताते चलूंगा। ये आपको तहसील दिखेगा, जैसे ये कोरिया जिला है, भरतपुर, सोनहत, केल्हारी, मनेन्द्रगढ़, बैकुंठपुर, चिरमिरी, खड़गवां। अब क्यों दिखा रहा हूँ उसका पर्पस है, अब दिखाने का पर्पस ये है। चलिए अब मैं थोड़ा सा आपको ले चलता हूँ अपने क्लास पर, फिर आता हूँ इस मैप पर। मैंने क्या बोला कि हमारे छत्तीसगढ़ में संभागों की संख्या पांच है, और वो पांच संभाग आपको बताया मैं कि छत्तीसगढ़ का जो दक्षिणी हिस्सा है, दक्षिणी हिस्सा कौन सा संभाग है बोलिए तो, अब आप थोड़ा बहुत दिमाग में बसा होगा तो, छत्तीसगढ़ का दक्षिणी हिस्सा कौन सा संभाग है? कैसे सगाई से कात कनक, करेक्ट, बढ़िया। और उत्तरी हिस्सा, उत्तरी सरगुजा, मध्य में तीन संभाग है, दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर, ठीक, बढ़िया, पांच संभाग है ये बताया। जिलों की संख्या अट्ठाईस है, वो देख चुके हैं आप, वहां पर फिर चलूंगा मैं। तहसील, ये तहसील जो है वो डायनेमिक आंकड़ा है, मैं आपको एक डेट के आधार पर बता रहा हूं। अभी अभी और दो तीन चार कंटिन्यू अभी राजपत्र आ ही रहे हैं। जो गवर्नमेंट का वेबसाइट है डीपीआरसीजी, उसमें जो अपने मुख्यमंत्री माननीय भूपेश बघेल जी ने जो दिया था इंफॉर्मेशन, उसकी मैं बात कर रहा हूं। डीपीआरसीजी के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट का कहना है कि टोटल 235 तहसील बनेंगे। क्यों टोटल बोल रहा हूं? क्योंकि जब ये गवर्नमेंट आई तो प्रदेश में तहसीलों की संख्या 150 थी और इस गवर्नमेंट ने पचासी नए तहसील बनाने का घोषणा भी किया। कई बन चुके हैं, कई प्रक्रियाधीन है, ठीक। तो इन सब को जोड़ेंगे तो आपको मिलेगा ये। मैं बात कर रहा हूं वर्तमान तहसील की, इसमें से कुछ तहसील अब इनोग्रेट होंगे एक साथ बंच में, जिनका फाइनल राजपत्र है। अब क्या कहानी होता है हम बाद में सुनेंगे। इकतीस मार्च 2022 की स्थिति की मैं बात कर रहा हूं, 31 मार्च 2022 की स्थिति में छत्तीसगढ़ में तहसीलों की संख्या 202 है, 202। ये बदलेगा, मैं बोला हूं डायनेमिक आंकड़ा है, तहसील वहसील पढ़ने का नहीं होता है। मैं आपको बाद में और अपडेट कराऊंगा, अभी कंटिन्यू आ ही रहे हैं। तहसील होना है 235, लेकिन जब मैं आपको पूरा डिस्ट्रिक्ट इंट्रोडक्शन दूंगा तो 235 बताऊंगा भाई, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट इंट्रोडक्शन एक लंबा प्रोसेस होता है इंट्रोडक्शन का, और मैं बीच बीच में नया बनते चलेगा उसको ऐड नहीं करूंगा। जिसके लिए नोटिफिकेशन आ गया सबको ऐड करके आपको बताया जाएगा। तो प्राइमरी अभी फिलहाल आपको याद रखना है, प्रदेश में 5 राजस्व संभाग है और 28 राजस्व जिले हैं। ये छोड़ दीजिए अभी गांव और तहसील, वो आपको बाद में बताया जाएगा, क्योंकि अब तो आपका और हमारा साथ है लगभग दो ढाई महीने तक, क्योंकि छत्तीसगढ़ एक बहुत बड़ा सिलेबस, प्रीलिम्स के पूरे 50 क्वेश्चन आने हैं यहाँ से, और 50 क्वेश्चन आने हैं तो अगर आप इस क्लास को अच्छे से कर लेंगे तो 10 की गारंटी मैं इसलिए नहीं लेता क्योंकि उसमें करेंट इश्यूज भी रहेंगे। कम से कम 40 तो आपका आराम से प्रिपेयर हो जाएगा क्लास नोट्स से ही, ध्यान देके पढ़ेंगे आप। और बाकी सिलेबस पर तो हम पूरा आपको पढ़ाएंगे, जितना पीएससी का सिलेबस होता है वो सब आपको यहाँ पढ़ाया जाएगा, हर चीज सिलेबस में डील करूंगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल मैडम, सब चीज पूरा आपको, आप जिस बैच को ज्वाइन किए उसमें आपको पूरा छत्तीसगढ़ का जो सिलेबस आप प्रीलिम्स का देखे होंगे वो पूरा सिलेबस आपको कवर कराया जाएगा। एकदम निश्चिंत रहिए, बस आप अपने पढ़ाई पे ध्यान दें, कंटिन्यू क्लास करते रहें जैसा आपको बन रहा है। आप लाइव हो सकते हैं या फिर कभी रिकॉर्डेड देख लिए, लाइव ना आ पाए तो बस कंटिन्यू आप अपना नोट्स प्रिपेयर करते रहें साथ साथ। और थोड़ा से मैप बनाने सीखना है, डब्बा सब्बा हो जैसे भी हो, इमेजिनेशन पावर लाना है ताकि कोई चीज़ आप देखें तो कम से कम इमेज होना शुरू हो जाए कि ऊपर सरगुजा है नीचे बस्तर है। अब वो आ गया तो काम बन जाएगा, थोड़ा सा सस्ता हो जाता है चीज़ों को समझना पढ़ना। अब जानना है आपको, अभी मैं बोला प्रदेश में जिलों की संख्या 28 है, 28 जिले हैं अभी। अब ये जिला एक्चुअल में होना है फिलहाल, अब तक जो घोषणा और जिसका राजपत्र आ चुका है, प्राइमरी नोटिफिकेशन, राजपत्र आता है, गजट पब्लिकेशन होता है तो दो नोटिफिकेशन होता है। जब भी कोई जिला की घोषणा होती है और जिला को जब मूर्त रूप देने का प्रयास करती है गवर्नमेंट, तो राजपत्र में उसका प्रकाशन करती है जन सूचना को लाने के लिए या जन जनता को सूचित करने के लिए राजपत्र आता है। जब जिला को बनाने के लिए प्रारंभिक प्रोसेस अपनाया जाता है तो उसी को बोलते हैं प्रारंभिक सूचना। और जब भी कोई प्रारंभिक सूचना लाई जाएगी, इसका राजपत्र में प्रकाशन होगा और इस प्रारंभिक सूचना में बताया जाएगा जिला का नाम कि जिला का नाम कौन कौन सा होगा। जैसे अभी आप देखे होंगे माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा जिला का नाम रखा गया है, सुने भी होंगे मोहला, मानपुर, चौकी, खैरागढ़, छुई खदान, गंडई, मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, सारंगढ़, बिलाईगढ़, एक ठन जिला है सक्ती। हाँ, तो जिला का नाम समझ आता है कि जब भी प्रारंभिक सूचना जारी करती है गवर्नमेंट तो एक जिला का नाम समझ आता है। दूसरा ये समझ आता है कि वह मूल रूप से किस जिला का हिस्सा है और नया होने के बाद किस जिला के रूप में स्थापित होगा। तो इससे यह समझ आता है कि कौन सा जिला पुनर्गठित होगा। जिला का पुनर्गठन समझ आता है कि कौन सा जिला टूटेगा तो एक नया जिला बनेगा। फिर इससे समझ आता है कि जिला के निर्माण के साथ कौन-कौन से तहसील मूल जिला से उस नए जिला में शामिल हो जाएंगे। तो तहसील समझ आता है कि उस जिला में कौन-कौन से तहसील शामिल होंगे, शामिल तहसील बोलो या तहसील जो शामिल होंगे। एक समझ आता है इससे कि अगर जिला बन गया तो मुख्यालय कहाँ होगा, जिला मुख्यालय। और एक चीज समझ आता है, अगर ये जिला बना तो कोई ना कोई राजस्व संभाग का हिस्सा होगा ही, तो कोई भी नया जिला बनेगा तो किस संभाग का हिस्सा होगा, ये जानकारी हमको राजपत्र के माध्यम से प्राप्त होता है। ये जानकारी हमको राजपत्र के माध्यम से प्राप्त होता है। मैं बोला ये प्रारंभिक सूचना है। गवर्नमेंट क्या करती है इस सूचना के माध्यम से, प्रारंभिक सूचना का मतलब समझिए, गवर्नमेंट राजपत्र लाती है और जिला के जो घोषणा की गई है या जो बनाने वाली है उसको मूर्त रूप देने के लिए एक प्रयास करती है। अब इसके बाद क्या करती है, इस राजपत्र में बताती है कि अगर ऑब्जेक्शन है किसी भी रूप में तो ऑब्जेक्शन राजपत्र में प्रकाशन की तिथि से 60 दिन के भीतर स्वीकार किए जाएंगे। तो 60 दिन तक लोगों के ऑब्जेक्शंस को ये स्वीकार करती है, अगर किसी को ऑब्जेक्शन है जिला बनने से या कोई और प्रक्रिया चल रही है। और 60 दिन के बाद फिर गवर्नमेंट जो भी ऑब्जेक्शंस मिलेंगे, आपत्तियां मिलेंगी, उन आपत्तियों को सॉल्व करेगा, हल करेगा और हल करने के बाद एक फाइनली अंतिम प्रकाशन करती है जिला के निर्माण की। अगर मैं वर्तमान में जिला की बात करूं हमारे छत्तीसगढ़ में, तो जो 15 अगस्त 2021 को नए जिला बनाने की घोषणा की गई थी, 15 अगस्त 2021 को जो नए जिले बनाने की घोषणा की गई थी तो उसकी कहानी मैं जोड़ रहा हूं आपसे इस राजपत्र के माध्यम से। डेट है 15 अगस्त, सब चीज क्लियर कर रहा हूं मैं और वेबसाइट भी बताऊंगा जहां से आप एकदम आराम से देख सकते हैं। 15 अगस्त 2021 जिला घोषित हुए, साल भर होने को आ रहा है, फिर 15 अगस्त, फिर ध्वजारोहण होगा पुलिस परेड ग्राउंड। परंपरा रही हमारे यहाँ कि जो राज्य का मुखिया होता है, इस सूबा का जो प्रमुख होता है, वो जनता के नाम अपने संबोधन पढ़ता है इस आज़ादी के उपलक्ष्य में और जनता को संबोधित करता है और सबको इस आज़ादी की बधाई देते हुए कुछ घोषणाएं करती है शासन की अपनी तरफ से। अगर बात किया जाए तो इसी 15 अगस्त 2021 को बोल सकते हैं लगभग एक, एक साल पहले, एक साल पहले वर्तमान निवर्तमान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने चार जिला बनाने की घोषणा की। घोषणा की, बनी नहीं वो जिला, घोषणा हुआ है। अब इस जिला को मूर्त रूप देने के लिए राजपत्र में प्रकाशन होगा, क्योंकि ये घोषणा थी। राजपत्र में प्रकाशन और प्रारंभिक प्रकाशन, फाइनल नहीं भाई, ये बताएगी जो जो पॉइंट्स अभी आपको मैंने बताया। जब राज्य सरकार कोई जिला बनाने की मंशा जाहिर करती है तो राजपत्र में प्रारंभिक सूचना देती है इन पॉइंट्स को लेकर। उसी का मैं कंक्लूजन निकाला हूं, आप पढ़ सकते हैं आराम से राजपत्र को। अब राजपत्र में प्रकाशन होगा, होगा प्रारंभिक, तो चार में से तीन जिला का, तीन का एक ही दिन राजपत्र आया, तीन जिला का राजपत्र एक ही दिन आया। राजपत्र में प्रकाशन चार घोषणा किया था, उसमें से तीन का राजपत्र में प्रकाशन एक ही दिन हुआ, वो डेट था 20 अक्टूबर 2021। राज्य सरकार, कहने का मतलब राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग के द्वारा एक राजपत्र का प्रकाशन किया, जो घोषणा किया गया था 15 अगस्त 2021 को, उसको मूर्त रूप देने के लिए 20 अक्टूबर 2021 इस दिन जिन तीन जिलों को प्रकाशित किया गया प्रारंभिक रूप से, उसमें शामिल था मोहला, मानपुर, चौकी, जिला नंबर एक। जिला नंबर दूसरा सारंगढ़, बिलाईगढ़, और जिला नंबर तीसरा सक्ती। ये तीनों जिला का एक ही साथ राजपत्र में प्रकाशन हुआ 20 अक्टूबर 2021 को। मैं वेबसाइट बताऊंगा जहां से ये आपको पढ़ना है। नंबर दूसरा चीज, अब चार जिला घोषणा हुआ, एक जिला बच गया, तो एक जिला का नोटिफिकेशन आया, एक जिला जो इसमें मिसिंग है उस जिला का नोटिफिकेशन आया है 11 नवंबर 2021 को। 11 नवंबर 2021 जिला का नाम इस नोटिफिकेशन से पता चला मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर, ये जिला का नाम होगा। और इन चार जिलों की घोषणा हुई थी 15 अगस्त 2021 को, और इन चारों जिला में से तीन का एक साथ राजपत्र में प्रकाशन हुआ 20 अक्टूबर 2021 को और 11 नवंबर 2021 को मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर का प्रकाशन राजपत्र में। अब पढ़ना कहाँ से है मैं आपको खोल के भी दिखा देता हूँ, लेकिन पहले वेबसाइट आप नोट डाउन कर ले। ये वेबसाइट है गवर्नमेंट का, e gazette dot C G dot nic dot in, ये गवर्नमेंट का वेबसाइट है जहां से आपको चीजें अपडेट करनी है। अब मैं उसी वेबसाइट पर चल रहा हूं, आपको वो बता भी दूं, कम से कम आप अपडेट कर सके इन फ्यूचर आगे चल के। ऐसा खुलेगा, आप खोलेंगे तो राजपत्र ऐसा खुलेगा, e gazette dot C G dot nic dot in लिखेंगे तो छत्तीसगढ़ ई राजपत्र। अब इसमें खुलेगा राजपत्र का प्रकार, आप चेंज कर लेंगे इसको क्लिक करके, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, हमको चाहिए असाधारण। फिर आपको नीचे मिलेगा, जैसे असाधारण चेंज करेंगे आएगा विभाग, आप कोई भी विभाग चूज कर सकते हैं, नहीं तो सभी, लेकिन मैं सभी से मतलब नहीं है, मेरे को ढूंढना है रेवेन्यू एंड डिजास्टर मैनेजमेंट का, राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग का राजपत्र, मैं डाल दिया रेवेन्यू एंड डिजास्टर मैनेजमेंट। नहीं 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 मैडम, मैं आपको कुछ चीज क्लियर करने के लिए बता रहा हूँ, नहीं ऐसा नहीं जानना है। अब मैं बोला कि प्राइमरी नोटिफिकेशन आया था तीन जिला का, वो आया था कब, 20 अक्टूबर को। मैं डेट डाल दिया राजपत्र दिनांक से, मेरे कौन कौन से डेट से चाहिए, मान लीजिए मैं यहाँ पर हटा के एक डेट डाल दिया छः, आज का डेट छः आठ दो हज़ार इक्कीस, लेकिन साल भर पहली, और आ, एक साल का राजपत्र मेरे को चाहिए। नीचे दिखेगा राजपत्र ढूंढे, ये आया। अब देखिए मैं अभी क्या बोला आपको, कुछ कुछ तहसीलों के गठन का राजपत्र आया है, अभी लेटेस्ट आया है चार अगस्त 2022 को। दीपका जिला कोरबा को नवीन तहसील बनाना है, जरहा गांव मुंगेली को देवकर भीमभौरी, कोमा खान, मुकड़ेगा, बेलरगांव, मर्री बंगला, सोना खान, ये सब कुछ कुछ है जो अभी तहसील बन, बनने के लिए फाइनल नोटिफाई हुए हैं। मैं बात कर रहा हूँ जिला की, तो आपको राजपत्र दिखाता हूँ कि वो कहानी क्या है। हमको देखना है 20 अक्टूबर और 11 नवंबर की कहानी। तो पहले आपको दिखा रहे हैं 20 अक्टूबर वाले कहानी, दिख रहा होगा तो आपको स्क्रीन पर देखिए लिखा है 20 अक्टूबर 2021 जिला मोहला मानपुर चौकी के गठन संबंधी प्राइमरी नोटिफिकेशन है कि गवर्नमेंट बता रही है कि हम इस जिला को बनाने वाले हैं, तो उससे संबंधित कुछ कुछ गतिविधि, उसको क्लिक करेंगे तो पूरा डिटेल मिलेगा। नवीन जिला शक्ति के गठन संबंधी, नवीन जिला सारंगढ़ बिलाईगढ़ के गठन संबंधी, डेट सेम है 20 अक्टूबर 2021। अब मैं बात कर रहा हूं एक और डेट दिख रहा होगा 11 नवंबर 2021, मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर को नवीन जिला बनाने हेतु प्रारंभिक सूचना का प्रकाशन, प्राइमरी नोटिफिकेशन है ये बनाने के लिए। अब तक आपको कोई भी इसका फाइनल नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, कोई भी फाइनल नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। जैसे यहां पर देख लीजिए, आपको यकीन ना हो तो देख लीजिए, 22 मार्च 2022 बेलरगांव लिखा है, जिला धमतरी को नवीन तहसील बनाने संबंधी प्रारंभिक सूचना का प्रकाशन 22 मार्च 2022 का है। अभी आपको बेलरगांव दिखाया, ये दिखा थे 3 अगस्त 2022 बेलरगांव जिला धमतरी को नवीन तहसील बनाने संबंधी, अब ये तहसील अस्तित्व में आ जाएगा राजपत्र के प्रकाशन के साथ। मार्च में इसका प्राइमरी नोटिफिकेशन आया था, 60 दिन के ऑब्जेक्शन का टाइम देगा, 60 दिन में जो भी ऑब्जेक्शंस होंगे उस ऑब्जेक्शंस को सॉल्व किया जाएगा। सॉल्व करने के बाद एक ऐसी जिला के लिए भी नोटिफिकेशन आएगा जो बेलरगांव तहसील के लिए आया। सब चीज के लिए वही प्रोसेस होता है। अगर कोई संभाग भी बनेगा तो भी पहले प्राइमरी नोटिफाई, फिर उसके बाद उस पर आपत्तियां आएंगी, आपत्तियों को हल करेगी और हल करने के बाद फाइनल नोटिफिकेशन। तो अब तक जो 4 जिलों की घोषणा की गई थी वो जिले बने नहीं हैं, मैं ये बताना चाह रहा हूं आपको जानकारी के लिए। अभी आपको पढ़ना अट्ठाईस ही जिले हैं, जिस दिन बन जाएगा भैया आपको वेबसाइट बता दिया हूं, आराम से देख लेना, नहीं तो मैं तो आपके साथ हूं, पूरा आपको अपडेट करा के चलूंगा। तो अभी 28 जिला है, आपको 28 पढ़ना है, मार्केट में 32 पढ़ा है, 33 पढ़ा है। देखिए भाई हमारा एक ही ऑब्जेक्ट है, हम आपको एग्जाम की तैयारी करवा रहे हैं, तमाशा नहीं। जो चीज हमको पता होगा वेबसाइट से हम पढ़ते हैं वो चीज आपको बताएंगे। और आप अगर इधर उधर से 32 33 पढ़ रहे होंगे तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं, वो आप पढ़िए, उसको हम नहीं रोक सकते हैं क्योंकि वो आपका स्वविवेक है।
अब का हुआ? अब हुआ ये खैरागढ़ के विधायक देवव्रत सिंह जी का हो गया निधन। अब निधन हो गया तो वो विधायक थे तत्कालीन, और विधायक थे छत्तीसगढ़ जनता कांग्रेस से, छत्तीसगढ़ जनता कांग्रेस पार्टी से वो विधायक थे खैरागढ़ के। अब वहां उपचुनाव की घोषणा हुई, क्योंकि वो पद खाली हुआ, रिक्त हुआ वो सीट, तो उपचुनाव की घोषणा हुई। तो कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में शामिल किया कि यहाँ अगर कांग्रेस के विधायक विजयी होते हैं तो जिला बनाया जाएगा इस क्षेत्र को। मतलब वर्तमान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ही चला रहे हमारे राज्य को, तो इनकी पार्टी के द्वारा घोषणा किया गया कि खैरागढ़ क्षेत्र एक नया जिला बनेगा अगर वहां से विधायक कांग्रेस के जीत गए तो। और हुआ वही, जब रिजल्ट आया तो यशोदा वर्मा जी वहां की विधायिका चुनी गई। अब देखें उसमें से तो जिला की घोषणा किया गया था, इसको अमली जामा पहनाने के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया गया 18 अप्रैल 2022। अब नोटिफिकेशन के बेसिस पर अगर लें तो 28 जिला पहले से 4 का नोटिफिकेशन आ गया तो 32, ऐसे तो बोला जा रहा है कि ये 33वां जिला होगा प्रदेश का, लेकिन मैटर ये करेगा कि अब बन कौन रहा है, क्योंकि 4 जो घोषणा हुआ है वो बना ही नहीं है। अगर बन जा रहे थे चारों चारों तो बोलते भैया यही 33वां ही, अभी नहीं बोल सकन। जे दिन बनही ते दिन में तो बता दूं कि कदे 31वां बनत, कदे 32, कदे 33, कदे 34, जतका कन हो सकते। अभी तो नहीं याद रखना। नोटिफिकेशन के बेसिस पर आप बोल सकते हैं कि ये प्रदेश का 33वां जिला होगा, क्योंकि गवर्नमेंट ने भी यही बताया था। अब 18 अप्रैल 2022 को नोटिफाई हुआ, नोटिफाई हुआ जिस नाम से वो नाम है, एक जिला बनेगा, नाम है खैरागढ़ छुई खदान गंडई, खैरागढ़ छुई खदान गंडई, इस नाम से नोटिफाई हुआ है। अब कोई भी जिला नहीं बने हैं ना, मैं बार बार बोला था जिला नहीं बना देना है जब तक मैं नहीं बोलूं तब तक। और मैं कब बोलूं? जब राजपत्र में प्रकाशित हो ही तब, ऐसे नहीं, नहीं बोलूं मैं। तो देखा हूं, अब उहुल देखा हूं जो ये जिला के नोटिफिकेशन आए रही से 18 अप्रैल के, और उहुम लिखा रही 60 दिन का समय है शेष मैडम, अब जतका दिन ओकर बाँचे है, मतलब आखिरी हमार दिसंबर जनवरी 2023 दिसंबर बोल या फिर जनवरी 24 बोल, शेष कार्यकाल बर रथे हो। ए लिखा है 18 अप्रैल 2022 नवीन जिला खैरागढ़ छुई खदान गंडई के गठन संबंधी प्रारंभिक सूचना का प्रकाशन। ये प्राइमरी नोटिफिकेशन है।
इनिशियल। जब आ जाएगा अस्तित्व में तो फाइनल नोटिफाई होगा। खैरागढ़ छुई खदान गंडई जिला बनाने संबंधी ऐसा लिखा रहेगा उस नोटिफिकेशन में। अब इसी को क्लिक करेंगे तो आपकी, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अब मैं आ रहा हूं क्या कहानी है। अब कहानी ये है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि जब भी नोटिफाई होता है, प्रारंभिक सूचना आती है, तो उसमें जिला का नाम क्या होगा ये पता चलता है, वो बता दिया गया है। अब कौन से जिला के पुनर्गठन से बनेगा ये भी बताया जाता है, कौन कौन से तहसील शामिल होंगे ये भी बताया जाता है, उस जिला का मुख्यालय क्या होगा ये भी बताया जाता है, किस संभाग का वो जिला हिस्सा होगा ये भी बताया जाता है। तो ये सब इंफॉर्मेशन हमको मिलता है किसी भी राजपत्र से अगर वो जिला बन रहा है तो। तो मैं बात कर रहा हूं पहले, अब ये जिला बन रहा है मोहला मानपुर चौकी, तो प्राइमरी चीज जिला का नाम समझ आ गया आपको, मोहला मानपुर चौकी जिला का नाम होगा। समझ तो आ ही गई सो ही, क्योंकि जिला का नाम में वो लेटर लिखा हुआ है मोहला मानपुर चौकी। नहीं भाई, जहां से पुनर्गठित होकर जिले बनेंगे उसकी मैं सीधे सीधे तरीके से बात कर रहा हूं। कहां कहां से पुनर्गठित, पहला नाम लिया मैं वो है मोहला मानपुर चौकी। अभी जो जिला है उसकी बात कर रहा हूं, जब तक फाइनल नोटिफिकेशन नहीं आएगा तब तक मैं नहीं बोल सकता हूं कि किसके किसके सीमा से लगेगा। मैं एक रफ बता रहा हूं कि राजनांदगांव से टूट के बनेगा। ठीक, अगर देखा जाए तो जो मोहला मानपुर चौकी है ये जिला का नाम होगा, समझ आ गया। अभी वर्तमान में किस जिला का हिस्सा है तो राजनांदगांव का है, मतलब राजनांदगांव का दक्षिणी भूभाग होगा रीऑर्गेनाइज, पुनर्गठित। ये दक्षिणी भूभाग एक जिला बनेगा, जिला का नाम होगा मोहला मानपुर चौकी, जिला का नाम होगा ये राजनांदगांव का दक्षिण हटेगा मोहला मानपुर चौकी के रूप में। नंबर एक चीज। दूसरा नोटिफिकेशन आया था सारंगढ़ बिलाईगढ़ का, इसी दिन की बात कर रहा हूं, एक साथ जो आए थे अब देखे भी हैं, मैं लिख भी डाला हूं उसको। सारंगढ़ बिलाईगढ़ का, तो ये है बिलासपुर डिवीजन, मुंगेली, गौरेला पेंड्रा मरवाही, बिलासपुर, कोरबा, जांजगीर चांपा, रायगढ़। ये रायपुर डिवीजन का धमतरी, ये रायपुर, ये बलौदा बाजार भाटापारा, ये महासमुंद और ये गरियाबंद। सारंगढ़ बिलाईगढ़, सारंगढ़ आता है वर्तमान में रायगढ़ में, ये सारंगढ़ वाला एरिया है महानदी के ठीक दक्षिणी हिस्सा, और ये बिलाईगढ़ वर्तमान बलौदा बाजार भाटापारा का हिस्सा है, और इसी को लेके एक जिला बनने वाला है सारंगढ़ बिलाईगढ़। इसके लिए भी नोटिफिकेशन सेम डेट जो देख चुके हैं आप। जिला का नाम होगा सारंगढ़ बिलाईगढ़।
जो कि पुनर्गठित होगा दो जिला, रायगढ़ और बलौदाबाजार भाटापारा, तब ये जिला बनेगा। इसी दिन नोटिफाई हुआ था एक और जिला, ये एक और जिला है, जिला का नाम होगा शक्ति। इसी दिन नोटिफाई हुआ था, ये तीनों के तीनों उसी दिन नोटिफाई हुए। जो चार जिलों की घोषणा की गई थी उसमें शामिल है। अगला कहानी, कोरिया का पुनर्गठन होगा। अब कोरिया के पुनर्गठन से बनेगा बनेगा मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी और भरतपुर। ये लोकेशन मैं बोल दिया हूं कि अभी इसको ऐसा ना मानेंगे, जब तक फाइनल नोटिफिकेशन नहीं आएगा मैं कुछ नहीं बोल सकता हूं। जैसे आपको दिखा रहा हूं वो मैप, जो तहसील मैप है, जिला बनने वाला है, ये देखिए जिला बनने वाला है। आपको अगर ढंग से दिख रहा होगा तो, अभी बड़ा तो नहीं होगा क्योंकि पूरा फुल साइज में बड़ा है। हाँ, तो अगर ये दिख रहा होगा आपको चिरमिरी लिखा हुआ और डॉट आपको दिख रहा होगा, ये लाइन है छोटा सा, चिरमिरी बीच में है, तो मनेन्द्रगढ़ ये है, तो मनेन्द्रगढ़ ये बीच का चिरमिरी और मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी और इस ऊपर के भरतपुर क्षेत्र को लेके एक जिला बनेगा, ये भरतपुर, मतलब ये ऐसा होगा जिला, यहाँ पर ऐसे घुसा हुआ है। फिर अगर अभी जो कहानी है उसके हिसाब से बता रहा हूँ भाई, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि फाइनल नहीं है, जब तक फाइनल नहीं आएगा तब तक मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, केवल ये बता रहा हूँ रफ कि इससे टूट के बनेगा। मैं एग्जैक्ट बताऊंगा जब ये फाइनल नोटिफाई हो जाएगा तब। तो अभी की कहानी है, ये चार जिलों की घोषणा की गई थी जो इन जिलों के पुनर्गठन से बनेगा। जिला का नाम होगा मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर। अब जो अगला कहानी है यहां से वो है 18 अप्रैल 2022 को जो राजपत्र आया था, पुनः राजनांदगांव के पुनर्गठन की बात कही गई और उसके उत्तरी हिस्सा से एक नया जिला बनाने की बात कही गई है। जिला का नाम होगा खैरागढ़ छुई खदान गंडई, खैरागढ़ छुई खदान गंडई। अब जिस दिन अस्तित्व में आएगा वो देखा जाएगा। मैं बात कर रहा हूं कुछ पॉइंट को लेकर। पॉइंट ये है, आपको नाम पता चल गया जिला का नाम क्या है, तो जान चुके आप जो जिला बनने वाले हैं उनके नाम क्या होंगे। ये भी जान चुके कि जिला का पुनर्गठन कौन कौन से जिला का पुनर्गठन से अस्तित्व में आ रहा है। तहसील, वो जितना नाम दिख रहा है उसी के नाम से तहसील है, बस शक्ति में थोड़े से कहानी है, वो फाइनल होगा तो मैं एक साथ सबको बताऊंगा। अब मुख्यालय की बात कर रहा हूं मैं। मुख्यालय जिला बनेंगे तो कहाँ उसका मुख्यालय होगा, ये बात है। तो बात ये है कि जो भी जिला अस्तित्व में आएंगे, जैसे मैं तीन को ले रहा हूं, पहले कौन कौन सा जिला नोटिफाई हुआ था, मोहला। अगर ये जिला बना तो उसका डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर, उसको सर्कल कर रहा हूं, ये होगा मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी का जिला मुख्यालय मोहला। जिला बना अगर सारंगढ़ बिलाईगढ़ तो उसका मुख्यालय होगा सारंगढ़। राजपत्र में बता है भाई, मैं नहीं कहा था, प्रारंभिक सूचना में बता दे ही जिला मुख्यालय होही। अगर जिला बना सक्ती तो मैं तो एक ठन नाम है यही ही, एक ले दूसरा हो ही नहीं सके। जिला बना अगर मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर तो जिला मुख्यालय मनेन्द्रगढ़ होगा। और जिला बना खैरागढ़ छुईखदान गंडई तो जिला मुख्यालय खैरागढ़ होगा। ये जानना है जिला मुख्यालय। और लास्ट पॉइंट पर डिस्कस कर रहा हूं अब, किस संभाग का हिस्सा होगा, किस संभाग का। अगर ये जिला अस्तित्व में आया तो कौन कौन से रेवेन्यू डिविजन्स के हिस्से होंगे ये जिले। तो अभी आप पढ़े हैं कि सरगुजा संभाग में जिलों की संख्या है पांच, पांच। ये जो नवा जिला बनी तो यही जिला का हिस्सा हुई, ऐसे राजपत्र में बता है। मतलब मनेन्द्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर अगर जिला बन गए जे दिन भी, तो वो इसी संभाग का हिस्सा होगा, तब यहाँ हो जाएंगे जिलों की संख्या छह हो जाएंगे, हुआ नहीं है। फिर कहानी बिलासपुर संभाग में, आज के डेट में बिलासपुर संभाग में जिलों की संख्या है छह। अब जिला बना थी यहाँ से एक तो सक्ती जांजगीर चांपा के पुनर्गठन से, तो जब भी जांजगीर चांपा के पुनर्गठन से सक्ती अस्तित्व में आ जाएगा तो इसी संभाग का हिस्सा होगा, मतलब यहाँ एक जिला बढ़ेगा। दूसरा चीज, सारंगढ़ बिलाईगढ़ जिला बना थी यहाँ ले, तो सारंगढ़ आते रायगढ़ क्षेत्र में अभी वर्तमान जिला में, और बिलाईगढ़ आते बलौदा बाजार भाटापारा में। तो बलौदा बाजार भाटापारा रायपुर संभाग का हिस्सा है, रायगढ़ जो है वो बिलासपुर संभाग का हिस्सा, दोनों संभाग अलग अलग संभाग। और जो भी एरिया बन के आएगा सारंगढ़ बिलाईगढ़, वो हिस्सा होगा बिलासपुर संभाग का। कहने का मतलब जब ये अस्तित्व में आ जाएगा तो जिलों की संख्या यहाँ हो जाएगी आठ, आठ। वर्तमान दुर्ग संभाग में जिलों की संख्या है पांच, पांच जिला है। अब यहां से राजनांदगांव से दो जिला पुनर्गठित होके बनी, एक जिला बनी मोहला मानपुर चौकी, दूसरा जिला बनी खैरागढ़ छुईखदान गंडई। तो नोटिफिकेशन पहली है इसका कर मोहला मानपुर चौकी के, तब आहे का कर खैरागढ़ छुईखदान गंडई के। अगर ये जिला बन गए तो यहाँ हो जाही सात, तब स्थिति बदल जाही सगा ना। अभी कुछ नहीं है भाई, अभी केवल है जो बता हूं वही अट्ठाईस। ये थोड़ा से जो नोटिफिकेशन आता है उसमें जानना आवश्यक है, नोटिफिकेशन आता है उसमें जानना आवश्यक है ये चीजें आपको। तो मैंने प्रशासनिक इकाई पर चर्चा की आज। प्रशासनिक इकाई संभाग के रूप में, डिवीजन के रूप में पांच, डिस्ट्रिक्ट के रूप में अट्ठाईस, तहसील एक डेट को लेके बताया हूं इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस दो सौ दो, ये होगा दो सौ पैंतीस, लेकिन वो चर्चा का विषय बाद का है। तहसील एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी नहीं है, उसको एकदम सीरियस नहीं लेना है, विकास खंड को सीरियस लेना है, जो आगे चल के समझाऊंगा। अगली क्लास में मैं इंटर स्टेट बाउंड्री पर डिस्कस करूंगा, अंतरराज्यीय सीमा कि छत्तीसगढ़ के अंतरराज्यीय सीमा की क्या कहानी है, क्या होता है अंतरराज्यीय सीमा। यहां तक आपको क्लियर है कि नहीं आज की क्लास में बताइए, कमेंट कर दीजिए हमको। फिर आज की क्लास में ओवर करूं, अगली क्लास होगी आपकी इंडियन जियोग्राफी की। कोनो समस्या, कोनो क्वेश्चंस, कोनो क्वेरी अगर हो ही तो बिल्कुल पूछिए। एकदम क्लियर है ना, क्लिनिक ऑल क्लियर, कोई शंका समाधान नहीं, कोई शंका नहीं है दिमाग में, क्लियर पढ़ना है। काबर तो बाद में समझ आही। छत्तीसगढ़ सब जगह अटकर रायता फैले हुए है ते कंफ्यूजन हो चलबे आगे। एकदम क्लियर होना चाहिए। अट्ठाईस जिला मतलब अट्ठाईस जिला, भगवान भी आग का दी नहीं रे तैंतीस हो गए, छोड़ भैया भगवान ला नहीं हो है, कहाँ हो गए, राजपत्र देखा दे नींद में होला ले देखते राजपत्र, अगर प्राइमरी नोटिफिकेशन आया है, फाइनल नोटिफिकेशन आना बाकी है। और आप ते D P R C G तो बताऊं आगे, न्यूज़ आप मतलब डेली पढ़ना है। एक वेबसाइट है, गवर्नमेंट का वेबसाइट है D P R C G dot G O V dot in, government का वेबसाइट है, directorate of public relation Chhattisgarh government. इनके वेबसाइट में पिछले तीन चार दिन से न्यूज आ रहा है कि जिला निर्माण की कार्यवाही तेजी से चल रही है जिला स्तर पर। ओएसडी नियुक्त होता है, ऑफिसर स्पेशल ड्यूटी मिलेगा ना मैडम, आराम से जो आपको पढ़ाया गया सब चीज मिलेगा, क्योंकि आपको बोला गया इस बैच में। क्लास का प्रिंटेड नोट्स आपको, मतलब जो हम पढ़ाएंगे वो नोट्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा, वीडियो रिकॉर्डिंग वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा, सब मिलेगा मैडम, जो आप ज्वाइन करने से पहले इंक्वायरी लिए होंगे उसके लिए आप बेफिक्र रहिए, और टाइम पे मिलेगा। जैसे तीनों क्लास खत्म हो जाएगी आपको तीनों क्लासेस के वीडियोस मतलब सॉरी पीडीएफ अपलोड हो जाएंगे। ये न्यूज़ पढ़ना है डेली, यहाँ से होम पेज में होना चाहिए आपके मोबाइल के।
ताकि कभी मन करे तो उसको क्लिक कर लें, देख लें छत्तीसगढ़ के का का समाचार है आज। करेंट में पढ़ाहूँ लेकिन यही में पढ़ाहूँ, ते पहली धीरे धीरे पढ़ात रहा ताकि मोर पढ़ाए के पहली पढ़ डरेस, मोला क्वेश्चन करत हते चलते बता आप क्रॉस क्वेश्चन, मोहुल मजा ही ऐसे पूछबे था। वही स्टूडेंट मन मजा आथे जो क्रॉस क्वेश्चन करथे, ओ नहीं चुपचाप हाँ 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 की के भैया ते पढ़ाई लिखाई जीवन भर बहुत कर ड्रेस, ग्रेजुएशन तक पढ़े छस, अब हमन सीखा थन केवल कि नौकरी करना है तो नौकरी में कैसे कैसे चुनौती आई, कैसे कैसे हमला पार पाना है वो सब चीज़ से। तो ये सीखे वाला फील्ड है, पढ़े वाला फील्ड नो हरे। तो जहाँ डाउट लगे क्रॉस क्वेश्चन करना है एकदम बेझिझक। अब आप मन तो वर्चुअल माध्यम से जुड़े हो तो क्वेश्चन तो कर ही सकते हो कि ऑफलाइन में रहते तो भाई नहीं हमला पूछे में थोड़ा घबराहट है, शर्माहट है, ऐसे लागती है नहीं भाई। तो एकदम आराम से पढ़ना है धीरे धीरे। अब रेगुलर क्लास चली कंटिन्यू, छत्तीसगढ़ पहली हुई, फिर भूगोल, फिर कॉन्स्टिट्यूशन। तो आज के क्लास ये भैया, सबको धन्यवाद और जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। संडे के नहीं हुआ मैडम, संडे की छुट्टी वो बताए जाए बाद में, अभी स्टार्टिंग में थोड़ा से शुरू में डोज पानी देख शुरू हो जीत, फिर बोलू ए, बाप रे सातों दिन क्लास, छुट्टी उट्टी तो लोग नहीं दिए मना, फिर बखाने शुरू कर डरू, एक ही दिन मिलते थे। चलिए ठीक, मिलते हैं आपसे अगली क्लास में इसके आगे की कहानी लेकर, इंटर स्टेट बाउंड्री लेकर। धन्यवाद सभी को, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।